हलो दोस्तो वेलकम टू माई चैनल जीके एजुकवार्ट जीके एजुकवार्ट चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज से हम सुरू करने जा रहे है क्वांटिटेटिव एफ्टिटूड मैटमेटिक्स जो की एज चांट यानि आरशा अगरवाल कर रहेगा इसमें जितने भी चैप्टर्स दिये गए हैं उन सभी के क्वेस्टन्स हम कवर करेंगे एज चांट मैटमेटिक्स को मैं कमपटिशन एग्जाम की तयारी के लिए रिकमेंड करूँ है क्योंकि इसमें जो क्वेस्टन आंसर दे गए हैं उनके जो सोलूशन बताए गए हैं इसमें जो फंडामेंटल कंसेप्ट दे वे हैं काफी वास्ट है आप किसी भी एग्जाम लेवल के तयारी करते हैं चाहिए वह कलास लेवल A का हो कलास B का हो, कलास C का या कलास D का किसी भी तरह के कमपटिशन एग्जाम के आप तयारी करते हो उन सब के लिए एच्चान का यह जो मैट है वो काफी important है काफी अच्छा इसमें दिया गया है इसके बारे में आज की वीडियो में मैं आपको introduction दूँगा आज की वीडियो में मैं आपको इस math के बारे में बताऊँगा कि इस math में कौन-कौन से chapters दे गए है इस math के अंदर दो sections में chapters हैं जिसमें first है mathematical ability जिसमें chapters रहेंगे वो आप यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें first रहेगा number system जिससे हम सरुवात करेंगे हर chapter को हम sequence में cover करेंगे हर chapter के अंदर कुछ fundamental concept दे गए है उसको sold example बताए गए है जो कि fundamental concept पर base होंगे कि बाद इसमें exercise मिलेगी जिसमें कुछ question answer पूछे जाएंगे जो multiple choice होंगे यानि चार solution आपको दे जाएंगे तो आप वहाँ से practice कर सकते हैं मैं exercise में हर question को cover करने की कोसिस करूँगा उसके बाद इसमें answers दे रहेंगे जितने भी questions exercise में पूछे गया उन सब के answers solution में आपको मिल जाएंगे उसके बाद वह question कैसे solve किया गया है उसके बारे में भी solution chapter के last में दिया गया है तो हम हर chapter के हर exercise के हर question को cover करने की कोसिस करेंगे तो एक बार section 1 में दे गए chapter की list एक बार हम देख लेते हैं जिसमें first आजातन number system SCF, LCM of numbers decimal fractions, simplifications square roots and cube roots काफ़ important है, average काफ़ important है, problems on numbers problems on age यह कुछ problems रहेगी जिसका हम systematic way से इनका solution find out करने की कोसिस करेंगे, उसके बाद search and indices, logarithms उसके बाद आजाता है percentage profit and loss, ratio and proportion partnership chain rule, pipes and systems, systems time and work time and distance, boards and streams problems on trains alligation or mixture simple interest, compound interest area, volume and surface area races and games of skill clander, cloaks stocks and shares permutations and combinations probability, true discount bankers discount, height and distance old man out and series तो इसमें 35 chapter section 1 में दे गए है जिसमें हम chapter wise हर chapter को cover करेंगे, sequence में cover करेंगे sequence में ही इसमें जो questions दे गए है, multiple choice question दे गए है, उनको cover करेंगे उसके पास second section आजाता है, जो करेंगा data interpretation data interpretation में 4 chapter दे गए है, first tabulations, bar graphs, pie charts and line graphs तो data interpretation का मतलब है, कि हम solution को tabular form में या फिर बार में, pie chart में या फिर line के द्वारा कैसे present करते हैं, उसके बारे में हम section 2 में पढ़ेंगे तो दोस्तों ये थी introductions जो मैंने मैट के बारे में दी है, next video में हम next video में हम first chapter की शुरुआत करेंगे, जो कि रहेगा number and system, thank you दोस्तों, तो ये था introductions, thank you दोस्तों, जैहीं, जैबार्त, वंदे मात्रम